जय हिंद दोस्तों, मैं रजत शुक्ला एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना के बारे में, जिसे हम USBRL rail project भी कहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे संगलदान से रियासी के बीच शुरू होने वाली नई रेल लाइन के बारे में। दोस्तों, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप दोस्तों हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, अब जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि बनिहाल से लेकर संगलदान की रेल लाइन को पहले ही शुरू किया जा चुका है। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने उस रेल लाइन को हरी झंडी दिखाई थी। दोस्तों, अब खंड दो की बारी है, जो कि संगलदान से रियासी के बीच नई रेल लाइन के बारे में है। इसके बाद खंड तीन में रियासी से कटरा के बीच की बात की जाएगी, जिसमें एक सबसे बड़े महत्वपूर्ण चुनौती Tunnel T1 है। Tunnel T1 अभी भी पूरी नहीं हुई है, इसमें पानी का रिसाव लगातार जारी है। हमारे देश के इंजीनियर और वर्कर इस पर काम कर रहे हैं और जल्द ही इस पर सफलता प्राप्त कर ली जाएगी। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं संगलदान से रियासी के बीच रेलवे ट्रैक की। आखिर कब शुरू होगा संगलदान से रियासी के बीच ये ट्रैक? दोस्तों, संगलदान से रियासी के बीच रेलवे ट्रैक शुरू होने को लेकर नॉर्दर्न रेलवे के जीएम ने एक यूट्यूब चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि माननीय प्रधानमंत्री ने पिछले महीने बनिहाल से संगलदान तक 46 किलोमीटर लंबा रेलवे ट्रैक शुरू किया। अब बारी है संगलदान से रियासी के बीच रेलवे ट्रैक की। दोस्तों, नॉर्दर्न रेलवे के जीएम का कहना है कि संगलदान से लेकर कटरा तक का ट्रैक, जो कि तिरसठ किलोमीटर लंबा है, इस पे संगलदान से लेकर रियासी तक का ट्रैक जो कि बयालीस से तिरालीस किलोमीटर है, इस पर मई या जून तक एस का निरीक्षण हो जाए तो अगस्त से इस रूट पर ट्रेनें शुरू कर दी जाएंगी। दोस्तों, इसके बाद उन्होंने आगे कहा कि संगलदान से रियासी के बीच का ट्रैक शुरू होने के बाद सिर्फ रियासी से कटरा के बीच 16 से 17 किलोमीटर लंबा ट्रैक ही बच जाएगा, जिसमें अभी फ़िलहाल सबसे बड़ी चुनौती Tunnel T1 है। दोस्तों, Tunnel T1 के बारे में उन्होंने बताया कि Tunnel T1 में काफ़ी सारे जियोलॉजिकल चैलेंजेस थे, काम काफ़ी धीमे धीमे रुक रुक के हुआ है, सेफ्टी जो कि पहली प्रायोरिटी थी, इसको लेकर बिल्कुल ख्याल रखा गया है। और एक बार अगर संगलदान से रियासी के बीच का मई जून में कमीशन हो जाए, इसके बाद इस रेलवे ट्रैक पर ट्रेनें शुरू हो जाएं, इसके बाद रियासी से लेकर कटरा का बीच भी काम बहुत तेज़ी से होगा और उसे भी जल्द से जल्द शुरू कर दिया जाएगा। दोस्तों, संगलदान से रियासी के बीच के रेलवे ट्रैक में हुई देरी को लेकर जीएम साहब ने कहा कि टनल टी थर्टीन और टी फोर्टीन सवालकोट यार्ड के पास इसमें अभी काम जारी है, इसी की वजह से इस ट्रैक को शुरू होने में थोड़ी देरी हुई है। दोस्तों, और संगलदान से रियासी के बीच एक ब्रिज का काम और बाकी बचा हुआ है, उसको पूरा होने के बाद मई में एक सीआरएस निरीक्षण के बाद इस रेलवे ट्रैक पर ट्रेनें शुरू कर दी जाएंगी। दोस्तों, टनल 13 और 14 के बारे में उन्होंने बात करते हुए बताया कि टनल 13 और 14 में भी काफ़ी सारे जियोलॉजिकल चैलेंजेस थे, पिछले साल यहाँ स्लीपेजेस भी हुए थे, इसी की वजह से काम रुक रुक कर धीमे धीमे हुआ है। दोस्तों आगे उन्होंने टनल 13 और 14 के बारे में बताया कि अब इन दोनों ही टनलों पर काम ज़ोरों पर चालू है और बेहद करीब है पूरा होने के। रेलवे का टारगेट है कि मई में सीआरएस से निरीक्षण करवाने के बाद जून या जुलाई तक इस रेलवे ट्रैक पर ट्रेनें शुरू कर दी जाएं। दोस्तों जीएम साहब ने आगे बताया कि chenab bridge पर काम पूरा हो चुका है। कटरा से रियासी के बीच का जो ट्रैक है उसमें मेन चुनौती अभी सिर्फ Tunnel T1 है। Tunnel T1 में भी एक किलोमीटर का आखिरी हिस्सा जो बचा हुआ है उसी पर काम अभी चालू है। यानी कि दोस्तों कि Tunnel T1 में भी काम काफ़ी हद तक पूरा हो चुका है, आखिरी का एक से सवा किलोमीटर का हिस्सा बस बाकी है। anjikhad bridge के बारे में बात करते हुए उन्होंने बताया कि anjikhad bridge पर भी रेलवे ट्रैक बिछा दिया गया है और उसकी अब टेस्टिंग चालू है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। USBRL rail project से जुड़ी अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। चलिए दोस्तों अब मैं आपसे मिलता हूं फिर किसी एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना खूब ख्याल रखें।